अलो आश्पिरेंस, वल्कम बाक टो करियर पर, वल्कम बाक टो मै चैनल, तो आज है मौक नंबर टू, नबाट ग्रेड ट्वेनी ट्वेनी ट्री कम्प्यूटर अवेनेस ट्लासस का, जिसमें हम कवर कर रहे हैं, एक्जाम और येंडिल कोशन जो आपको देखने को मिल सकते है आपके नबाट ग्रेड ट्वेनी ट्वेनी ट्री के एक्जाम में, तो चलिए शार्ट करते हैं आज की वीडियो को, सबसे पहला कोशन है, अब आप लोग जो PC's, computers यूज़ करते हो अपने घरों में, वो कुछ major functions जाएं परफॉर्म नहीं करता है, अब ये शारे functions दे रखे हैं, अगर हम बात तरहेंगे इसका answer की, तो इसका answer है, analyzing data या information, computer जो है अपने आप data को analyze, या फिर किसी information को analyze नहीं करेगा, basic function क्या है computer के, outputting या फिर data output और controlling, तो basically अगर answer हम देखेंगे, analyzing data और information, computer जो है अपने आप analyze नहीं करेगा data को और ना ही किसी information को analyze को देगा आपको, अग computer performs five basic functions, input, storage, processing, input, storage, processing, output and control, second question है मार पास, a disk on which you store information is called, यहाँ पर आपको disk देख रही है, जिसके योपर आप information को store करते हो, उसको हम क्या कहेंगे, इसका answer है data disk, data disk is the disk on which you store information, a data disk is a managed disk that's attached to a virtual machine to store application data, और other data you need to keep, जो भी आपको data store करना है वो आपको data disk help करेगी, store करने के लिए, third question है, a desktop computer is also known as, desktop computer कौन सा, जिसके अंदर एक monitor होता है, सामने आपको screen देख रही है, यह monitor की, अगर हम बात करेंगे, a desktop is also called a PC, PC का full form आप नीचे comment box में comment करोगे, PC की full form क्यों होती है, fourth question है हमार पास, the name given to a document by its user is called, suppose करते हैं, आपने एक word document खोला, उस पर आपने 10 minutes के लिए काम करा, अब आपको लग रहा है, यह काफी important file है, मुझे इसको save कर लेने चाहिए, आपने control plus S करा, अब आपको वो option देगा, कि वो किस नाम से आपको file save करने है, आपने file का नाम लिख दिया, career पर, और आपने save कर दिया, आपने desktop के उपर, अब यह जो आपने नाम दिया, इस document को, career पर, इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे file name, the name given to a document by its user is called, file name, कोई भी file आप save कर लो, word, word की, excel की, ms access की, पीपीटी अगर हो, लेकिन अगर आप file name अपना दे रहे हो, अगर computer generated भी दे रहे हो, उसको file name ही कहेंगे, फिर्फ कोशन है, devices that make up a computer system, that you can see or touch, is called, इसका आंचर यहांप हाडवेर, hardware के अंदर काफी सारे चीज़े आती हैं, अगर CPU के अंदर यह सारे parts हैं, यह आपके hardware का part है, ठीक है, software जो internal, software आप डलवाते हो, अपने computers के अंदर, वो software होता है, internal को, जिसको आप touch नहीं कर सकते हैं, लेकिन जिसको आप touch कर सकते हो, जिसको आप feel कर सकते हो, जिसको आप देख सकते हो, इसको आप कहेंगे hardware, अगर हम example लेंगे, software की तो software आप कह सकते हो, Java, Java is a software, ठीक है, आपको अपने computer में install कराने पड़ेगा, Photoshop, Photoshop is a software, यह आपको computer में install कराने पड़ेगा, CorelDraw, यह सब example जहें, आपको आपको सामने chip देखेगी, green color की, तो वो आपका क्या है, hardware, hardware component है, एक आपको green कराने chip देखेगी कितनी सी, जब आप install कर वाओगे इसको, तो यह basically आपको visible है, तो यह होगी हाडवेर, 6th question की तरफ बढ़ने से पहले, नीचे comment box में, आप लोग comment कर आपको वीडियो कैसे रख रही है, दूसरा description box में, जो वीडियो का description है, उसमें आपको काफी links मिल जाएंगे, जो आपको help कर सकते हैं, products आपकी, अगर आप तयारी करेंगे हो, किसी भी government exam की, आपकी preparation में, आपका study table, आपके register, आपके pen, आप लोग जाके उनको purchase कर सकते हो, नीचे comment box में भी, और description box में link दे रखा है, उसको आप जाके उनको buy कर सकते हो, description box में दे रखा है, आप जाके उसको buy कर सकते हो, काफी affordable app को मिल जाएंगे, next ना बात करते है, what is windows explorer, यह होता है windows explorer, यह फिर इसको आप कहते हो, file explorer, यह basically आपका file manager, यह यतनी भी file जैंगो manage करेगा, आगर आप देखो कि यह desktop का जो नीचे, बाहर होता है, उसमें आपको यह yellow color का ऐसा दिख जाएगा, इसको आप touch करोगे, यह आपको नाम बताएगा, file explorer, file explorer हो गया, या फिर windows explorer, या फिर इसको आपके जोटी हो, file manager, next आप बात करते हैं, dash is the process of finding errors in a software code, एक software का अगर अगर code यहाँ पर चला रहे हो, कोई software जैसे मैंने java की बात कर रही थी, java का अगर आप code चला रहे हो, और आपको उसके अंदर errors find करने हैं, तो उसका answer क्या होगा, पहली बत तो हम पर आपर, answer इसका testing, testing is the process of finding errors in the software code, software code के अंदर आपने run कर रहा है, software code और आपको दिख गया कोई error, तो उसको हम क्या कहेंगे, उसके process code testing, उसके process code क्या कहेंगे हम लोग, testing, इस concern यहाँ पर है, testing is the process of executing a program, testing is the process of executing a program, और part of a program, with the intention of finding errors, errors find करने के लिए आपको टेस्ट उसको करना पड़ेगा, एफ्ट कोशन है, इन Excel, चार्ट सर्कूर्ट उसके अप्शन, Excel के अंदर आपको चार्ट बनाने को उप्शन आता है, तो चार्ट यह कैसे create होते हैं, कौन से option के थूँ, तो यह है चार्ट विजट, चार्ट विजट एक option मिलेगा आपको जिसके थूँ आप, 3D columns या 2D columns या 3D bar columns बना सकते हो, नाइन कोशन इस, dash represents raw facts, whereas dash is data made meaningful, तो इस कारण से basically यहाँ पर है data, information, data represents the raw facts, जो raw facts होते हैं, वो होते हैं data के अंदर, whereas the information is the, data made meaningful, last question आजगा, what is the storage area for email messages called, इसको हम कहेंगे mailbox, mailbox के अंदर आपको जितने भी email है, वो store होते हैं, बहले वो inbox के हो, sent के हो, कोई draft हो, कोई spam mail हो, कोई promotional mail हो, इस सारे के सारे, जो हैं, जितने भी हैं, एक mailbox के अंदर, fit हो जाते हैं, fit basically store हो जाते हैं, mailbox के अंदर सब आपको मिल जाएगा, तो आज हमने कबर करें, 10 एंसे important question जो आपको देखने को मिल सकते हैं, नबाड ग्रेड ए 2023 के एक्जाम में, नबाड ग्रेड ए 2023, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, content बड़ी लगाओ, तो चानल को subscribe, और बेल आकन प्रेस करें न, ताकि कोई भी वीडियो है, मिसन नहीं अब तब पहुँच जाए, और आप लोगे शानक को subscribe करेंगे, तो मुझे और मोटिविशन मिल देगा, नई वीडियो बिलाने का, तो खतम करते हैं आज की बीडियो को, थांक्स वाच्छिए,